Rajasthan में 9, 10 और 11 दिसंबर को राइजिंग Rajasthan समिट 2024 होने जा रहा है, जिसको लेकर सरकार और निवेशकों में समिट को लेकर खासा उत्साह भी देखने को मिल रहा है। वहीं cm bhajan lal शर्मा ने तमाम मंत्रियों को विशेष जिम्मे सौंप रखे हैं। ऐसे राज्य के डिप्टी सीएम डॉक्टर प्रेमचंद बैरवा भी एक्शन मोड में नजर आ रहे हैं, जिसको लेकर हमारी संवाददाता प्रगति सिंह ने उप मुख्यमंत्री से खास बातचीत की। तो आइए आपको दिखाते हैं क्या कहा डिप्टी सीएम ने।
समय हमारे साथ मौजूद है Rajasthan सरकार के डिप्टी सीएम डॉक्टर प्रेमचंद बैरवा जी। आइए उनसे बातचीत करते हैं। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका। आ, सर, हम देख रहे हैं कि 9, 10 और 11 दिसंबर को राइजिंग Rajasthan होने जा रहा है। राइजिंग Rajasthan को आप किस तरीके से देखते हैं और स्पेशली हायर एजुकेशन और परिवहन विभाग के हिसाब से आप क्या सोच रहे हैं उस चीज को लेकर?
देखिए, हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का जो सपना, जो विजन है विकसित भारत का, उस विकसित भारत को पूरा करने के लिए हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री भजन लाल जी शर्मा जी ने पहले दिन से ही इस पे काम करना शुरू किया है। जो आते ही कई फैसले उन्होंने किए हैं जो जनता के हित में, Rajasthan के उत्थान के लिए है। इसको लेकर एक Rajasthan में इन्वेस्टर मीट जो ग्यारह से नौ से ग्यारह दिसंबर को हो रही है, उसमें बहुत देश विदेशों से और कई राज्यों से हमारे इन्वेस्टमेंट यहाँ पे आ रहे हैं इन्वेस्टर, और उन इन्वेस्टरों को यहाँ पे अपार संभावना भी है। इसलिए Rajasthan एक ऐसी जगह है जिसमें ऊर्जा के क्षेत्र में बहुत बड़ा काम है यहाँ पे, उसके लिए इन्वेस्टर आ रहे हैं। यहाँ पे माइनिंग का है, यहाँ पेट्रोलियम का है, यहाँ पे पर्यटन दृष्टि से भी बहुत ज़्यादा स्कोप है। उनको लेकर यहाँ पे बहुत सारे एमओयू हुए हैं और वो पहले साल में ही उनको धरातल पे उतारने के लिए एक उनका सोच और विजन हमारे मुख्यमंत्री जी का है कि अगर पहली साल में अपने ये कर लेते हैं तो इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टरों को यहाँ पे उनको स्थापित करने के लिए बहुत समय है और समय रहते हुए उसको हम पूरा कर लें। इसके लिए उन्होंने बहुत सरलीकरण किया है। कई इन्वेस्टर को यहाँ पे बहुत दुविधाएं आती थी, उनको लेकर भी उन्होंने सरलीकरण करते हुए Rajasthan में इन्वेस्टरों को अपने औद्योगिक क्षेत्र और औद्योगिक इकाइयाँ लगाने में उनको बहुत आसानी रहेगी। इसको लेकर यह है और निश्चित रूप से चार साल में ज़्यादा से ज़्यादा धरातल पे उतर के आए, यह उनकी सोच को लेकर ये इन्वेस्टमेंट है, जिसमें हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के निर्देशन में, उनके मार्गदर्शन में और उनके हाथों से ये इन्वेस्टमेंट यहाँ पे हो रहा है।
आ, सर, अभी लगभग दो हफ्तों में भजनलाल सरकार को एक साल कंप्लीट होने वाला है, उसको लेकर आप क्या सोचते हैं? क्योंकि एक साल में बहुत बड़े फैसले भी लिए गए हैं, अभी आपके पास चार साल का समय और है, तो Rajasthan को नंबर वन प्रदेश बनाने की भजनलाल जी की ओर से हमेशा बात होती रहती है, उसको लेकर आपका क्या विजन है?
देखिए, हमारी जो प्रधानमंत्री जी की जो सोच और विजन है कि विकसित Rajasthan बनाए, जब जाके विकसित भारत की जो हमारी सोच है वो पूरी होगी। इसके लिए हमने पहले दिन से ही, डबल इंजन की सरकार है, पहले दिन से हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री जी ने महिलाओं के गैस सिलेंडर से लेकर हमारे युवाओं के साथ धोखा, उनको लेकर बहुत बड़ा अहम फैसला उन्होंने लिया है कि उनको 200 से अधिक लोगों को जेल में डाला और उन युवाओं के लिए रोजगार कम से कम एक लाख के लगभग वैकेंसियां यहाँ पे खोली है। और अभी जिस तरह से गेहूं का समर्थन मूल्य बढ़ाने का काम हो, ईआरसीपी की योजना का काम हो, यहाँ पे बहुत सारे फैसले उन्होंने लिए हैं और उनको धरातल पे उतारने का काम करा है। जिस तरह से उन्होंने बजट दिया है, उस बजट को भी हम 95% धरातल पे लाने का जो काम किया, प्रभारी मंत्रियों को बिल्कुल दिशा निर्देश देकर हर जिले में जाकर और उन कामों को धरातल पे लाने का काम कर रहे हैं। इसको लेकर भजन लाल जी बहुत इस Rajasthan के उत्थान के, Rajasthan के विकास के लिए काम कर रहे हैं। हमारी सरकार और सारे मंत्री इस काम में लगे हुए, सारे विधायक और हमारे जनप्रतिनिधि इस काम पे लग रहे हैं।
सर, एक अंतिम सवाल लेना चाहूंगी आपसे। अभी हमने देखा कैबिनेट ने धर्मांतरण विरोधी बिल को मंजूरी दी है, तो पूर्व मंत्री हैं प्रताप सिंह खाचरियावास, उनकी तरफ से बयान आता है कि जब प्रदेश में पहले से ही धर्मांतरण विरोधी एक कानून लागू है तो भाजपा दोबारा से इसको क्यों कवर अप कर रही है, हमारी पॉलिसी को अपना नाम दे के कर रही है, ये उनकी पुराना ध्रुवीकरण राजनीति खेल रही है वो।
देखिए, उनकी सरकार थी जब भी ऐसी बातें सामने आई है और हमारे सामने भी ऐसी कई बातें आई है धर्मांतरण को लेकर कि लोग उनको प्रेशर दे के, उनको प्रलोभन दे के और अज्ञानता के होते हुए उन लोगों को धर्मांतरण करा दिया जाता था। उनको लेकर ये हमारी एक पॉलिसी बनाई गई है, एक नीति बनाई गई है कि कोई भी प्रेशर में और प्रलोभन देकर किसी का धर्मांतरण नहीं हो। इसके लिए अलग-अलग कैटेगरी वाइज हम चार पांच राज्यों की पॉलिसी को देखकर और वहाँ की नीति, वहाँ के कानून को देखकर ये पॉलिसी लाई है, जिससे कि इस तरह से कोई दबाव में इस तरह का काम नहीं हो।
धन्यवाद सर। तो ये थे हमारे साथ में Rajasthan के डिप्टी सीएम डॉक्टर प्रेमचंद बैरवा। Camera person Kedar Prasad Sharma के साथ Pragati Singh Tomar, A1TV Jaipur.